कि मेरे डेजल क्लासे में आप लोग का बहुत बहुत फिर से नए सेसंन में स्वागत करते हैं तो यहां पर हम छत्तिगड समान्य धन्य कोस्टन यहां पर कवर करते हैं ठीक है जी सबीग्जाम के इंपोर्टेंट है छत्तिगड के कोई भी एकजाम के आप पेपर कर रहे है व्यापम पर तयारी कर रहे हो पेसी हो प्येसी में प्रीं कर रहे हैं जैसके त्यारी कर। प्रकुibenटी हो है आपकोई बहुत इंपर्टंट Phase कर रहा है कि सारे यह जोर्प लेटिश सब 2 difference was सभी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है ठीक है जी तो चली स्टार्ट करते हैं सेशन को पहले पारा है तो चानल को सस्क्राइब करके रख लेज़ेगे ताकि जो नोट फीकिसन है आप तक यहां पे पहुंच पाए को पहला कोशन देखते हैं 46 कोशन मारा 45 कोशन तक मैं पि कमा विज़दार ताडू दार या बढ़कर इसका जो करेक्ट अंसर हो जाएगा बी आपसन ठीक ही तो मराठा कालिंस आसन बेवस्ता में जो है कमा विज़दार जो है परगना के जो सरवच्चा धिकारी थे जो सुबेदार के प्रति उत्तरदाई होते थे ठीक ही और अपन पार ये खजानचिक रूप में कारे करते थे या आपके ताडू दार बढ़कर बढ़कर परगने के समानी स्थितिकी सुचना वाविद देने वाले अधिकारी होते है ठीक ही जिसको आपको याद रखना है ठीक ही तो यहां पर बोला जा रहा है प्रमुक अधिकारी मराठा परगने के प्रमुक अधिकारी कमा विजदार होते थे ठीक ही अगला कॉस्टन सभी कोस्टन आपके लेटेस पैटन पर है सारे कोस्टन सेलेक्टेड कोस्टन है ठीक है जी तो अगला कोस्टन है 47 वी नराएणड़ सी को फांसी कब दी गई थी 20 जनवरी सन 1857 को 10 दिसंबर स इसका भी आपसन हो जा गए यहां पर करेक्टर तो वीर नरायड़ सी को जो फांसी न को कब दी गई थी इनको जो है 10 दिसंबर अपनासी आपको याद होगा 1856 याद होगा सोना खान विद्रो हुआ था था तो इसके नियुत तकर तकरता है सोना खान के यहां पर जो है सोना कान जो है बलादा बजार में अकाल पीडितों को अनाज उप्रब्द कराने के लिए नरायाट सी ने कश्जूर के ब्यापारी थे जिनका नाम था माकान लाल ठेक इनके गोदाम से अनाज लूटकर जनता में बांट दिया गया थे फिर यहां पर जो है इन 27 अगस्त को यहां पर 1857 को जेल से सुरंग बना करी फरार हो गए ठीके जी इसके बाद जो है 10 दिसंबर 1857 एडियर्ट याद रखना है आपको विन रायपूर के जैस्तम चौप में चार्स इलियर्ट के फैसले करूंशार इनको फासी दे दी गई थी विन रायट सी को इसी कारण इनको छत्ती गड़के स्वतंतरता संग्राम के सहीद इनको जो है माने जाते हैं कहलाते हैं ठीक है याद रखना है यापके व्यापम में लाइब्रेरियान में पीएसी में आपका समबलपूर इसका पर एक्ट आजायेगा अभी तक कि हम रयपूर में नहीं पढ़ें ठीक है तो और को इस सबीन को आपको याद रखना है कि यह विद्रोसी खुशन पूछे गए है चलिया बड़ते हैं अगला को संतरब प्रकासित होने वाला पहला मासिक अगबार आप कई बार देखें मैं करेंट पर भी पढ़ाता हूं कहां तो डे नेशनल इशनल करेंट पर से वहां भी मैं बताता हूं कि जहाँ पर पहला सब्द आता है तो वहाँ पर इंपोर्टेंट हो जाता है तो पहला सब्द अपने आप इंपोर्टेंट हो जाता है इसलिए बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है छतिजगर्ड का प्रकासित होने माल पहला मासिक अगबार जो मंतली जो समाचारपत्रा जो प प्रकाशन में हुआ था माधाराव सप्रे और राम राम राव चिन चोल कर यह दोनों इसके संपादक है और गाउरेला पेंडर मरवाही से यहां से इसका प्रकाशन यहां पर किया जा रहा था ठीक है तो माधाराव सप्रे और राम राव चिन चोल कर ठीक है इसको आपको याद रखने इसके बाद दिखेंगे यह सभी आपसर में दिये हैं वह भी इंपोर्टेंट है एक जाम में आये हुए हैं हिंद केसरी हिंद के हिंद के जो केसरी है यह आपका इसका प्रकाशन 1908 में किया यह आपका छत्तिगर्ण मित्र 1908 में यह आपका हिंद केसरी प्रकाशन किया जा रहा था महाकावसल दिखते हैं ठीक ही महाकावसल भी इंपोर्टेंट है 1936 ठीक है महाकावसल जो 1936 में जो है अंबिका चर्ण रसुखला एक सब्ताही समाचार पत्र है राइपूर्स इसका प्रकाशन किया गाता उत्थान भी बहुत इंपोर्टेंट है उत्थान 1935 है उत्थान 1935 में इसका प्रकाशन किया जा रहात कहां से राइपूर्स विकास परिषात के दौरा किसके दौरारे पंडिस तुंदर लाग दिख है चली नेक्ट वसंद देखते हैं चतिजगर के प्रकासित होने माला प्रथम दैनिक अकबार काउंस है हिंद के सरी चतिजगर मित्र महाकाउसल या उत्थान पत्रिका तो अब ही इसको बताया है महाकाउसल ठीक है महाकाउसल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1936 में अंक है द्रिक बारकार काउस उत्थान प्रथम कऱों प्रथम दैनिक अकबार था आपका महाकाउसल 1936 में इसका प्रकासिन किया जा रहा था अंभी का चरण सुकला और यह आपका सब्ताहिक समाचर पत्रव है अर्य राइपुर्श ठीक कर दोलीमist क 쿠 यह आप्षन करेक्ट आंसर हो जाएगा तो बस्तर का मुक्ति संग्राम भी इसको कहा जाता है इसी को जो है लिंगाग वी द्रोक नाम से जानते हैं ठीके तो सभी को याद होना चाहिए अठारस चपन में हो रहा था इसके सासक भायराम देव नेतुत करता धूरवा राम माडिया इसके नेतुत करता है यह बस्तर को अंग्रेजी समराज में सामिल के जाने को विरोध में इस उद्देश से लिंगाग विद्रोक हुआ था ठीके धूरवा राम को जो ही इसका और साथी साथ लिंगाग विद्रो जो के बस्तर का महान मुक्ति संग्राम यह आपका कहलाता है ठीके जी आपको याद रखना है अगला कोशन चलिए अगला कोशन देखते हैं लिंगाग विद्रो जो हुआ था अभी बताया लिंगाग विद्रो आठारा सो चपन में हुआ इसके नेतूत्त करता कौन थे? जाड़ा सीरह, दलपत्सी, धुरवारा मारिया या गुंड़ाधुरु तू लिंगगरी विद्रोग के ठीके जी इसके नेतूत्त करता यहां पर धुरवारा मारिया जी थे यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ठीक है जी अठारस छपपन में हो था इसी को बस्तर के मुक्ति संग्राम कहते हैं भायरम देविस के सासक है अनुदित तो करता धूरवारा माडिया जी है इसका सी आप्सन करेक्ट आंसर हो जाएगा सभी कोस्टन आपके जो इंपोर्टे टाइगर पॉइंट जो है जल पर पाथ है वाटरफाल हमारे छत्ति गड़ के कौन से जीले में इस थी थे बस्तर में कोरिया में सरगुजा में या जस्पूर में इसका सी आपसन करेक्ट आंसर हो जाएगा तो टाइगर पाइंट जो जल पर पाथ ही आपके कहां पर है यहा यहां पर जो है कौन से नदी पर बना हुआ है तो मान नदी पर आपका बना हुआ है ठीक है यहां पर लिख दिया हूं तो यहां पर मान नदी पर आपका बना हुआ है ठीक है और यहां पर जो है मैंड पार्ट में आपका इस्तित है ठीक है सरगुजा जल पर पाथ आपका हुआ है ठीक है टाइगर पॉइंट प्रपात मैं पार्ट में है और साथी साथ इको पॉइंट फिस पॉइंट सेदम प्रपात हुआ यह वर जो है सभी जो वाटरफाल है आपका बहुत ही अच्छी जगह है घुमने के लिए सरगुजा जीला मैं पार यहां पर आप जा सकते ह इसको याद रखें कोरिया में जो है अमरी धाराजर प्रपात है जो हज़्द वनति पे बना हुआ है ठीक है अकुरिन यारा जप्रपात यह सभी जो है कोरिया जीलम है ठीक है आपके जाम यह कुषे गए चलिए अगला कॉसन लेखते हैं का उनसा जो परियटर निस्थाल स परियाटन इस्थान जो है संत वल्लवाचारिया का जन्म इस्थान माना जाता है राजीम को सीरपूर को चंपरण को या सिहावा को इसका जो correct answer हो जाएगा चमपरण यह जो है रायपूर जिला का अंतर गताती है चमपरण तिए यहां पे जो परियटन इस्थाल है चमपरण ठीक है तो जो परियटन संत वलबा चारी का जन्म इस्थान किसको मानना जाता है चंपरण को चंपरण जो है आपका रायपूर जिलाक अंतरगत आती है ठीक है जी अगला कोशन देखते है चलिए अगला कोशन देखते है इस राज्य में निमनलखित में से कौन से इस्थान में 1857 में अंग्रेजों को उरिद्ध विद्रों की घटन घटित हुई थी ना रायपूर में पिलासपूर में संबलपूर में या सोना खान में इसका डी आपसन यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा तो सोना खान विद्रों के बारे में स्टार्ट में बताया दिया था 1857 च्छपाण निम्या लिखित में से कौन से जूर नेता जो है मद्ध प्रतेश के प्रथम मुख्य मंतरी रहे थे ठीक है इरागवे नेर्राव जी द्वार के प्रसाद मिश्र जी पंडित रवी संकर सुकल जी या खुपचेद बहगेल जी इसका पंडित रवी संकर सुकल जीसका प्रत्र मुख्य मंत्र इनको बनाया गया था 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 इनका जन्मा जागर सागर इंपी में जन्म हुआ था ठीक है और इन्हों ने राइपूर में जिला परिशाथ के इनको अध्यक्ष्य बनाया था था 1923 में जिया यहांपे हो जो है नहीं ठासि पाहली बनत्र के शिकन मंत्र इसे पहली आपका शिक्चह मंत्री थी यही को सब्सक्राइब से और राइपूर के गेर दख़याplaceली का पत्रिक इसका ईपन ए उन्हें उन्हों थे तो है उन्हें यहांपे किय था 1951 में ठीक है और 1940 में चत्य गर के प्रथम ब्यक्तिगत सद्धगरही बनने का स्रेम प्राप्त है याद रखेएगा अगला पॉशन देगते हैं इस राज्य के उच्च नियाला के छत्तिगर राज्य के उच्च नियाला के प्रथम कारेकारी मुख्य नायदिस कौन था न्यायमूर्थी एक पट नायक न्यायमूर्थी एसार नायक या न्यायमूर्थी जगदीश भल्ला या डी है न्यायमूर्थी आरिजगरगर इसका डी प्रथम से भी कोश्ण पुछे जाते हैं ठीके यहां पर देख सकते हैं तो छत्ती गड़ उच्छ न्याला बिलासपूर जीला की बोदरी नाम की स्थाम परिस्थ था जो कि देश के उनिश्वक्रम का उच्छ न्याला ही इस उच्छ न्याला प्रथम कारेवाहक नियाए थी नियामूर्ति A स्रावाग निया और प्रत्रम नियादिष दबलू A स्रावाग बनाए गैने जी सब्याद्पर Chief हैं ठीक है तो चलिए आज के सिसन अमने तक रखते हैं कैसा लगा सिसन जरूर बताईए गर ठीक है जी और पहले बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लिए ताकर नोट भी किसे नाव तक यहां पर पहुंच पाई डेली बेस पर जो मैं नेशनल इंटरनेशनल जो है तो आप जितना भी पढ़ते हैं कम से कम संड़े उसको रिवाइज किया करिया रिवाइज नहीं करेंगे तो आप भूल जाएंगे तो आप जो है रिवाइज करेंगे तभी आप को दिमाग में भूशेगा ठीक है तो आप समझदार हो चलिए मिलते हैं हकले पार्ट में आज के सिसन यहीं तक रखते हैं थाइंक यू